हेलो फ्रेंट्स कैसे हो आप एक बाद फिर से स्वागत करते हूं मेरे योट्यूब चेनल कमलेश की रिशोय में तो दोस्तो आज हम बनाने वाले हैं कमलेश की रिशोय में सूजी या रवा के लड़ू जो बीना चासनी के बनाएंगे एक चमच घी में बहुत ही आसानी से बन जाते हैं और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेश्टी होते हैं तो दोस्तो चलिए ना देर करते हैं बनाना सुरू करते हैं सूजी के लड़ू बनाने के लिए एक कटोरी सूजी लिए आदी कटोरी दूद लिया है तीन चमच नारिल का बुलाता लिया है दो चमच बड़ी मलाई लिये दूद की एक कटोरी चेनी लिया है ड्राइप्रू गी हमारा गरम हो चुका है अब यह सूजी दिये यह डाल देते हैं और अच्छे से कम आज पर अच्छे से इसको घून देते हैं इसकी आज कम रखेंगे अच्छे से भून जाए सूजी हमारी भून चुकी है अच्छे से लो आँच पर ही इसको घूनिये अभी यह डाल देते हैं इससे हमारी लड़ू बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इसको एक मिट के लिए भून देते हैं इसके अंदर गेस की आँच कम ही रखेंगे एक मिंट हो चुकी है अब क्या करेंगे यूद की मलाई ली है यह डाल देते हैं इसके अंदर यह बिल्कुल मावे कहीं काम करेगी यह आप नहीं डालो तो घी ज्यादा डाल सकती है मलाई बिल्कुल ताजा होनी चाहिए इसको एक मेट के लिए भून लेते हैं अब यह दूद लिया है यह डाल देते हैं और अच्छे से भून देते हैं इसको निक्स कर देते हैं इसको चास में गड़र नहीं देते हैं अब जीं बना रहे हैं अब इसको भी में प्राइब ने डाल सकते हैं अब हम चीन डाल देते हैं कि चासनी नहीं बनाई है बीना चासनी के बना रहे हैं तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसके अंदर गेस की आँच कमी रखी है विक्षा नवरा लड़ू बनने के लिए प्यार हो गया है बिल्कुल आपको थोड़ा सा सुका लगे तो दूड ओडाल शकते हो अब इसको ठंडा करने के लिए छोड़ देते हैं मिस्ट्र हमारा ठंडा हो गया है अब हम इसके लड़ू बनाएंग यह देखो आसानी सी बन गए है इसके लड़ू इसी तरह हम सारी लड़ू बना लेंगी लड़ू हमारी बनके त्यार हो गए बहुत ही अच्छे बने हैं सोफ्ट बने हैं कम गी में आप बना सकते हो अगर हमारी रेसिविल परसंद आई तो इसको लाइक शेर और चैनल को सब् करना ना भूले